देंगू नामक बिमारी एक वाइरस की वजह से होती है जो मादा एडीस मच्छर के काटे जाने पर लोगों में फैलता है इसकी महतुपूर्ण पर जातियां है एडीसी जीप्टी एवं एडीस सेलेबो पिक्टस इस रोग की लक्षण फ्लू के समान होते हैं जैसे की बुखाराना सरदर्द त्वचा पर लालदाने और अत्यादिक ठकान होना इसमें नाक एवं मरसूडों से खून भी आ सकता है इन लक्षणों की उपस्तिती में आप किसी भी ऐसी दवा जिसमें आईबो फ्रेम या एसिटायल सेलिसायलेक एसिड जैसे की एस्प्रेन नाले इस से नकसीर की समस्या बढ़ सकती है आपको तुरंत निकटतम चिकसा केंदर से संपर करना चाहिए इस संक्रमन को रोगने के लिए आपको डेंगू मच्छर द्वारा काटे जाने से बजना चाहिए ये मच्छर मुख्य रूप से सुभै या अंधिरा होने से थोड़ा पहले ही काड़ता है ये जहां पर पनपता है उस जगह से सौगज के दारे में ही रहता है ये मुख्य रूप से पौधो एवं जाड़ियों के पीछे चिपा रहता है घर के पीतर वे परदे के पीछे पलंग के नीचे या बातरूम में चिप कर रहता है आप घर के दर्वाजों और खिड़कियों में धातू या प्लास्टिक की स्क्रीन लगा कर इससे बचाव कर सकते हैं दर्वाजे और खिड़कियां बंद रखें, बिस्तर और सोने की जगाहों पर सही निर्देशा अनुसार मच्छरदानी का उपयोग करें आप बैटरी या इलेक्ट्रिक डिफ्यूजर जिनके पैड्स कीटनाशक या कीटनाशक स्प्रे से उपचारित हों उनका उपयोग कर सकते हैं जब आप घर से बाहर किसी काम के लिए निकलें तो आप मोजे, लंबी पैंट और लंबी बाहँवाली और अगर हो सके तो हलके रंकी शट पहन कर अपना बचाव कर सकते हैं आप अपनी तवचा के खुले छेत्रों पर रेपलेंट क्रीम का इस्सिमाल कर सकते हैं घर के आसपास परियावरण स्वच रखना अधिक प्रभावी होता है जब हमारे पढ़ोसियों और समुदाय का भी सहयोग साथ रहे परियावरण स्वच्चता में ध्यान रखने योग यबाते हैं घरों के आसपास स्थिर पानी के संचय को ना होने देना जिसमें की मच्चर अपनी नसल को ना बढ़ा सकें कार का कोई टायर जो उपियोग में नहीं है उसे निकाल दें कचरा उठाएं और बैग में डाल दें या डिबों में कसकर बंद रखें जब तक कचरा गाड़ी उसे दूर ले जाने के लिए नहीं आती यदि ये सेवा उपलब्द नहीं है तो आप कचरे को जला या तफना सकते हैं खाली बोतले और अने डिबबे जिन में पानी खड़ा हो सकता है उनें हटा दे या उनका मुँ उलट कर रखते ताकि उनमें पानी जमाना हो पक्शियों के नहने के वरतन और कुलधस्तों के पानी को नियमित रूप से बदलते रहें छतों की नालियां जो जलाशयों में तबदील हो सकती हैं उनकी नियमित रूप से सफाई कराने चाहिए गमले वाले पौधों के नीचे रेत लगाएं स्विमिंग पूल में क्लोरियन डाल कर इनमें मच्छुरों को अंडे देने से रोका जा सकता है ये भी सुनिश्चित कर लें कि साफ पानी के टैंक जो की पानी पीने के लिए उपियोग होते हैं वो कसकर बंद रखे जाएं नियमित रूप से लौन में घास की कटाई करें आईए हम सब साथ मिलकर डेंगू को पहलने से रोकें झालखे जाएं प्रषद होते हैं झालखे जाएं झाल